nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट, अगर आपको nios को कोई कंप्लेंट डालनी है तो आप वो कैसे कर सकते हो इस वीडियो में देखेंगे। देखो, अगर आपने ई सर्विस के थ्रू कोई सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया है और अप्रूवल भी मिल गया है, लेकिन अभी तक आपको वो सर्टिफिकेट नहीं मिला है, तो इसकी कंप्लेन आप कैसे कर सकते हो। एडमिशन आपने ले लिया है लेकिन काफ़ी दिन हो गए हैं, एडमिशन आपका अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, तो उसकी आप कंप्लेन कैसे कर सकते हो। एग्ज़ाम के रिगार्डिंग अगर आपको कोई क्वेरी है तो उसकी कंप्लेन आप कैसे कर सकते हो, इस वीडियो में देखेंगे। देखो, nios जो है आपके डैशबोर्ड में एक फॉर्म का लिंक देता है, जिसके थ्रू आप अपनी सभी प्रॉब्लमों को प्रॉब्लमों को वहाँ पे कंप्लेन कंप्लेन कर सकते हो। और nios जो है आपको फीडबैक में ये बताता है कि क्या मेन रीज़न है जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, और सोल्यूशन भी आपको बताता है। तो उस फॉर्म को फिल करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले स्टूडेंट लॉगिन करना होगा। ये आप देख पा रहे होंगे मैंने nios search कर रखा है वेबसाइट ओपन करके, और सर्च करने के बाद ये आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको स्टूडेंट लॉगिन इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको पता है तो यहाँ पे कैप्चा डाल के लॉगिन कर सकते हो, नहीं पता है तो उस केस में आपको लॉगिन बाय रेफरेंस नंबर और रोल नंबर इस पर क्लिक करना है। इससे आपको रेफरेंस नंबर और रोल नंबर का ऑप्शन मिलता है। अगर आपके पास रोल नंबर है तो रोल नंबर डाल देना, रेफरेंस नंबर है तो रेफरेंस नंबर डाल देना। और यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ वाले कॉलम पर क्लिक करके यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट कर लेनी है। मैनुअली भी आप टाइप कर सकते हो यहाँ से, ठीक है, वो भी यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा अपने आप। तो इस तरीके से आप डाल देना और फिर आपको यहाँ पे एक कैप्चा दिखेगा। इस कैप्चा को फिल करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगा ग्रीवेंस का। ये आप देखोगे पूरा बॉक्स मिलता है grievances का। इसमें आपको एक लिंक मिलेगा सबमिट का, इस पर आपको क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का, इस पर आपको क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर दे के और यहाँ पे ओटीपी को डाल के वेरीफाई करना है। फिर ये आपके सामने ये फॉर्म खुल के आ जाता है। यहाँ पे आपको जो कंप्लेन कर रहा है उसका यहाँ पे आपको नाम डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे ये जेंडर सिलेक्ट करना है कि मेल है फीमेल है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे अपना रोल नंबर डाल देना है।
और रोल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आप देखोगे ग्रीवेंस डिटेल, जो कि तीसरा स्टेप है, इसमें आपको कुछ कैटेगरी दी गई है, उस कैटेगरी को यहाँ से सिलेक्ट करना है। जैसे कि अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है, कंप्लेन करनी है तो एडमिशन का सिलेक्ट करेंगे। ई सर्विस के रिगार्डिंग कोई कंप्लेन है तो ई सर्विस का आप सिलेक्ट करेंगे। एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो एग्जामिनेशन का आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। टेस्ट के रिगार्डिंग कोई कंप्लेंट करनी है तो टेस्ट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। और फिर आपको यहाँ पे टाइटल में डाल देना है, ठीक है। मेन जो आपका प्रॉब्लम है वो टाइटल में डाल देना है। जैसे कि आपने मार्कशीट के लिए अप्लाई किया लेकिन आपको मार्कशीट अप्रूवल के बाद भी नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे आप डाल सकते हो मार्कशीट इशूज़, मार्कशीट इशू यहाँ पे डाल सकते हो इस तरीके से। और फिर आपको डिस्क्रिप्शन में बता देना है कि आपके साथ एक्चुअली में हुआ क्या है। जैसे कि आप ये बता सकते हो कि मैंने इस डेट को मार्कशीट के लिए अप्लाई किया था, इस डेट को अप्रूवल हो गया लेकिन अभी तक मुझे मार्कशीट मिला नहीं है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन डेट को अप्रूवल मिला और अभी तक क्यों नहीं मिला है, यहाँ पे आप उसकी स्क्रीनशॉट डाल सकते हो। फिर आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन यानी कि फिफ्थ स्टेप आपको मिलता है। यहाँ पे आपको एक चेक बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको चेक कर देना है। देन आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको ये सारी डिटेल यहाँ पे बताएगा, ठीक है। और आपको यहाँ पे फाइनल सबमिशन देना है तो फाइनल सबमिट पर क्लिक कर दोगे और यहाँ से पूछेगा कि आप यहाँ पे सारी डिटेल पढ़ चुके हो, सही है, तो आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखोगे कि thank you your grievance submit हो चुका है। यहाँ पे आपको एक ग्रीवेंस नंबर मिलता है, ठीक है, और यूज़र आईडी और पासवर्ड भी आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। तो इस ग्रीवेंस आईडी से आप यहाँ पे स्टेटस भी चेक कर सकते हो। चेक स्टेटस पर क्लिक करके यहाँ पे ग्रीवेंस आईडी यहाँ पे डाल के स्टेटस भी देख सकते हो कि आपका किस स्टेट पे जो है आपका रिक्वेस्ट कंप्लेन जो है पहुँचा है, ठीक है। मिनिमम दो से तीन दिन में आपको इनका फीडबैक मिल जाएगा। आप ये इनको ये आपको सोल्यूशन दे देंगे, तो आप इस तरीके से कर सकते हो कंप्लेन। और मुझे लगता है कि ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी था, इसलिए बनाया हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नए हो तो। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर देना।